हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। PHP और ajax सीरीज के इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि कैसे हम ajax की हेल्प से इमेज को upload कर सकते हैं और उसको रिमूव कर सकते हैं। यहाँ वीडियो आगे शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इमेज अपलोडिंग पर मैंने ऑलरेडी एक PHP सीरीज में एक वीडियो बना रखी है, तो बिल्कुल सेम सी ही इमेज अपलोडिंग हम यहाँ पर भी करेंगे। बस इसमें एडिशनल पार्ट क्या है कि हम यहाँ पर ajax यूज कर रहे हैं। तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी इमेज अपलोडिंग की विद php, मैं ऊपर आई बटन पर उसका एक लिंक दे दूंगा जहां से जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर हम php का जो अपलोडिंग का काम है उसको मैं डिटेल में यहाँ पर नहीं समझाने वाला, क्योंकि उस वीडियो में मैंने आपको पूरा डिटेल में बता रखा है। तो ये शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। यहाँ देखिए वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपना एक प्रोजेक्ट ओपन किया है जिसको हम इस वीडियो में यूज करने वाले हैं इस टेम्पलेट को। यहाँ देखिए, यहाँ पर हमने एक फाइल इनपुट लिया है जिसको यूज करके हम यहाँ पर इमेज upload करेंगे। और यहाँ पर मैंने नीचे एक नोटिफिकेशन भी दी है कि जो मैं image upload करवाऊँ यूजर से वो सिर्फ इसी फॉर्मेट में होनी चाहिए। यहाँ upload का बटन है और मैं चाहता हूँ जैसे ही यूजर जो है इमेज सक्सेसफुली इमेज को upload कर दे तो यहाँ पर उसकी इमेज शो भी होने लग जाए और उसके साथ यहाँ पर डिलीट का बटन भी शो होने लग जाए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे को करना क्या है, यहाँ पर मैं चाहता हूँ जैसे ही पेज ओपन हो तो ये वाला जो हमारा बॉक्स है ये हिडन हो, मतलब कि दिख ही ना रहा हो। ये सिर्फ तभी दिखे जब यूजर जो है इमेज सक्सेसफुली upload कर दे। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपना प्रोजेक्ट फोल्डर ओपन कर लिया जिसका नाम है upload image ajax. और यहाँ पर हमने तीन फोल्डर्स बनाए। एक है सीएसएस का फोल्डर जिसके अंदर हमने स्टाइलिंग की है। इसके बाद है इमेजेस का फोल्डर जो भी खाली है, मगर इसको हम आगे यूज करने वाले हैं। जब भी यूजर image upload करेगा तो वो इसी वाले फोल्डर के अंदर आकर इमेज स्टोर हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर है जेएस का फोल्डर जिसके अंदर jQuery की फाइल को हमने प्लेस किया है। और यहाँ पर हमने तीन फाइल्स बनाई हैं। सबसे पहली है इंडेक्स फाइल जिसके अंदर हमारा टेम्पलेट का डिजाइन है। फिर उसके बाद यहाँ पर एक फाइल है upload.php। इस फाइल के अंदर हम यहाँ पर PHP के थ्रू जो इमेज को upload करने वाले हैं उसका कोड करेंगे। और एक है हमारे पास delete.php। इसका यूज हम तब करेंगे जब हमने यूजर से इमेज को डिलीट करवाना हो। तो देखिए सबसे पहले हम इंडेक्स से शुरू होते हैं और यहाँ पर मैं सीएसएस की फाइल ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं भी मैं आपको एक बार समझा देता हूँ टेम्पलेट के अंदर हमारे पास क्या क्या है। यहाँ देखिए, यहाँ पर मैंने ऊपर सीएसएस की फाइल को यहाँ पे इंक्लूड किया हुआ है। उसके नीचे हमने यहाँ पर एक मेन नाम का एक डिव लिया है, उसके अंदर एक हेडर पार्ट है और मेन जो कंटेंट है वो कंटेंट नाम के आईडी के अंदर है। अब इसके नीचे देखिए यहाँ पर एक फॉर्म है और फॉर्म के अंदर हमने यहाँ पर एक फील्ड लिया है फाइल नाम की, ये देख रहे हैं आप। इस पर हमने आईडी लगाया है upload फाइल और यहाँ पे नेम लिया है फाइल, जिसको हम आगे PHP के अंदर यूज करने वाले हैं इसी नेम को, फाइल को। और इसके नीचे यहाँ पर सबमिट का बटन है, ये देखिए। और यहाँ पर ये हमारा डिव है जिस पे हमने आईडी लगाया है प्रीव्यू। तो मैं इसी को भी हाइड करना चाहता हूँ और जो भी मैं image upload करूंगा वो इस वाले आईडी के अंदर आकर यहाँ पर शो होने लगेगी। तो हमें प्रीव्यू नाम के जो आईडी है इसको हाइड करना भी। तो मैं यहाँ सीएसएस में जाता हूँ और सबसे नीचे ये देखिए ये प्रीव्यू नाम का आईडी है, मैं इसको यहाँ पर डिस्प्ले नन कर देता हूँ।
यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ ब्राउज़र में आके पेज को रिफ्रेश किया। ये देखिए यहाँ से वो डिव हाइड हो चुका है, आप देख रहे हैं। अब हमारा काम क्या है, सबसे पहले हमने image को upload करवाना है और image upload करने के लिए हम इस वाले बटन का यूज़ करेंगे, इस पर क्लिक इवेंट लगाएंगे। तो मैं यहाँ पर आया और नीचे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने एक्सटर्नल जो हमारे पास जीएस की फाइल है jQuery की, उसको यहाँ पे इंक्लूड किया। उसके बाद मैंने यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग लगाया जिसके अंदर हम अपना jQuery का कोड करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं अपना बेसिक jQuery का कोड लिख लेता हूँ, डॉक्यूमेंट डॉट रेडी, और इसके अंदर एक फंक्शन बना लेता हूँ। अब इसके अंदर आकर सबसे पहले मुझे क्या करना है, मुझे क्लिक इवेंट लगाना है और जिस पर लगाना है, जौन सा बटन है, मैं आपको दिखा देता हूँ। मुझे एक्चुअल में सबमिट के बटन पे लगाने की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पर जो ये हमारा आईडी है फॉर्म पे, इसी पे इवेंट कॉल कर लूँगा। तो इस पे हमने जो आईडी लगाया हुआ है सबमिट फॉर्म, मैं इसका नेम कॉपी कर लिया और इसी का सिलेक्टर बना लेता हूँ कि जब भी ये सबमिट हो तो मुझे image upload करानी है। इवेंट को कॉल करने के लिए यहाँ मैं मेथड यूज़ कर रहा हूँ ऑन, और यहाँ पर मुझे क्या करना है, जब भी ये फॉर्म सबमिट हो तो इवेंट का नाम है सबमिट, और यहाँ पे मैं अपना फंक्शन कॉल कर लूँगा और इसके अंदर मैं इवेंट पास कर देता हूँ। तो उसके लिए मैं वेरिएबल ले रहा हूँ ई। अब सबसे पहले मुझे क्या करना है, इसके अंदर एक सबमिट का बटन है, आप यहाँ पे देख रहे हैं ये इनपुट में टाइप सबमिट है। तो मुझे इसकी बाय डिफॉल्ट जो फंक्शनैलिटी होती है फॉर्म को सबमिट करने वाली, उसको बंद करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा अपना फंक्शन जिसका नाम है ई डॉट प्रिवेंट डिफॉल्ट। अगर आपको इस फंक्शन के बारे में नहीं पता तो मैं ऊपर आई बटन पर लिंक दे दूंगा। और इसके बाद मुझे अब क्या करना है, मैंने जिस भी ये फॉर्म के अंदर सबमिट किया है मुझे इसकी सारी वैल्यूज उठानी है। अभी देखिए वहां पर सिर्फ एक ही फील्ड है, इनपुट फाइल, तो मुझे सिर्फ उसी की वैल्यू उठानी है। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं जावास्क्रिप्ट का एक नया मेथड यूज करूंगा जिसको हम कहते हैं फॉर्म डाटा। तो फॉर्म डाटा जो होता है वो एक ऑब्जेक्ट होता है, और ऑब्जेक्ट जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को बनाते हैं तो उसके लिए हमें यहाँ पर सबसे पहले लिखना होता है न्यू, और यहाँ पर मैं अपना फंक्शन यूज करूंगा जो मेन जावास्क्रिप्ट के अंदर आया है वो है फॉर्म डाटा। ये देखिए यहाँ पर दो बार आ गया न्यू। अब यहाँ पर मेरे को पास करना होता है अपना फॉर्म का नेम। तो देखिए जिस भी मैंने फॉर्म पे सबमिट किया है मेरे को उसी की वैल्यूज उठानी है, तो इसलिए मैं यहाँ पर पास कर दूंगा दिस। मैंने ये फॉर्म डाटा क्यों यूज़ किया मैं आपको एक बार डिटेल में बता देता हूँ। देखिए जैसे हमने पिछली कुछ वीडियोस में देखा जहां पर हम ajax की हेल्प से फॉर्म के डाटा को सेव करवाते हैं php में, तो वहां पर हम क्या कर रहे थे, वहां पर हम फॉर्म के डाटा को यहाँ से दूसरी फाइल में भेजते थे php वाली फाइल में, या तो ऑब्जेक्ट की फॉर्म में या फिर स्ट्रिंग की फॉर्म में। मगर अब हमारे पास एक एडिशनल एक ऐसी चीज़ है जिसे हम ऑब्जेक्ट की फॉर्म में नहीं भेज सकते, जिसे हम कहते हैं इनपुट फाइल। ये देखिए।
अगर इसकी वैल्यू को हमने php की फाइल में भेजना है और उसको अपलोड भी करवाना है तो इसके दो तरीके होते हैं। या तो हम यहाँ पर फॉर्म के अंदर यहाँ पर दे इंक टाइप फॉर्म डाटा, जैसे हम php के केस में करते थे, मगर जब हम जावास्क्रिप्ट या ajax यूज़ कर रहे होते हैं तो उसकी हमारे को जरूरत नहीं रहती। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पर इस तरीके का डाटा लेंगे और ये फॉर्म डाटा क्या करेगा, चाहे हमारे पास इनपुट टेक्स्ट की वैल्यूज़ हैं या किसी भी तरीके की वैल्यू है, इनपुट रेडियो बटन की है, चेक बॉक्स की है, या हमने फाइल अपलोड की है, ये हर तरीके की वैल्यू को पिक कर सकता है। अब इसी को हम यूज़ करेंगे अपनी ajax की कॉल में। तो यहाँ पर मैं ajax के लिए यहाँ पर अपना फंक्शन कॉल कर लेता हूँ jQuery का डॉलर डॉट ajax, और यहाँ पर सबसे पहला पैरामीटर मैं ले लूँगा वो है यूआरएल, और यहाँ पर मेरे को उस वाली फाइल का नाम देना है जिसका नाम है upload dot P H P। उसके बाद मेरे को यहाँ से देनी है टाइप कि मैं किस फॉर्म में डाटा भेज रहा हूँ, गेट में या पोस्ट में। तो मैंने यहाँ ले लिया पोस्ट। अब इसके बाद मेरे को यहाँ पर बताना है कि कौन सा डाटा भेज रहा हूँ, तो उसके लिए मैं डाटा नाम का एट्रीब्यूट लूँगा और यहाँ पर जो वैल्यू है मेरे पास वो है फॉर्म डाटा के अंदर, उसको मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँगा। अब यहाँ पे हमें दो पैरामीटर देने होते हैं। जब भी हम ajax की हेल्प से किसी भी फाइल को अपलोड कर रहे होते हैं तो दो अलग से हमें यहाँ पर पैरामीटर यूज़ करने होते हैं। पहले जो हमारे पास यहाँ पे एट्रीब्यूट होता है उसको हम कहते हैं कंटेंट टाइप। देखिए कंटेंट टाइप में हमें बताना पड़ता है कि हम फॉर्म की कैसी वैल्यूज़ को हम यहाँ से भेज रहे हैं, क्या फॉर्म की वो रॉ वैल्यूज़ हैं या हम कोई फाइल अपलोड करवा रहे हैं। अगर हम यहाँ पे फाइल अपलोड करवा रहे हैं तो हमें यहाँ पे वैल्यू पास करनी होती है मल्टी पार्ट फॉर्म डाटा। ये देखिए कुछ इस तरीके से, बिल्कुल ऐसे ही हम php के केस में भी लिखते थे enc type multi part form data, मगर अभी हमने यहाँ पर फॉर्म के अंदर ये नहीं पास किया है, इसलिए हमें यहाँ पर ये कंटेंट टाइप यहाँ पर पास करना पड़ेगा कि हम यहाँ पर मल्टी पार्ट फॉर्म डाटा भेज रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात और भी बताना चाहता हूँ कि जब भी आपने फाइल अपलोड करवानी है तो ये लाइन वैसे तो लिखनी ज़रूरी होती है, आपको बताना होता है कि कंटेंट टाइप क्या है, मगर यहाँ पर ये वैल्यू देनी ज़रूरी नहीं है। अगर आप यहाँ पे पास कर देंगे फॉल्स, तभी इसका मतलब यही है कि हम मल्टी पार्ट फॉर्म डाटा भेज रहे हैं। तो आपको इतना लंबा सा वर्ड याद रखने की जरूरत नहीं है, multi part slash form data, आप सिंपल फॉल्स भी यूज कर सकते हैं। मैं भी अपने रियल प्रोजेक्ट्स में इधर फॉल्स ही पास करता हूँ। अब इसके बाद हमारे को यहाँ पर एक एट्रीब्यूट और लेना होता है जिसे हम कहते हैं प्रोसेस डाटा, और इसके अंदर मैं वैल्यू पास कर दूंगा फॉल्स। अब इसका क्या मतलब होता है मैं आपको थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। देखिए जब भी हमने पिछली ajax की सीरीज में देखा कि जब भी हम यहाँ से फॉर्म का डाटा दूसरी वाली फाइल में भेजते हैं तो या तो हम ऑब्जेक्ट की फॉर्म में भेजते हैं यहाँ पर या स्ट्रिंग की फॉर्म में। अब जबकि हम यहाँ पर ना ऑब्जेक्ट यूज कर रहे हैं ना स्ट्रिंग फॉर्म यूज कर रहे हैं, हम तो जितना भी फॉर्म का वैल्यूज हैं सारी, चाहे वो फाइल इनपुट है वगैरह, उसको भेज रहे हैं। तो हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा फॉल्स। बाय डिफॉल्ट जो इसकी वैल्यू होती है वो होती है ट्रू। ट्रू का मतलब होता है कि हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट की फॉर्म में डाटा भेज रहे हैं या स्ट्रिंग की फॉर्म में, तो हम दोनों फॉर्म में नहीं भेज रहे हैं, तभी मैंने यहाँ पे लिख दिया फॉल्स। अब इसके बाद हमारे को यहाँ पर अपना एक लास्ट एट्रीब्यूट यूज करना पड़ेगा जिसका नाम है सक्सेस, और यहाँ पर मैं अपना एक फंक्शन बना लेता हूँ और इसके अंदर यहाँ पर मैंने एक वेरिएबल ले लिया डाटा, अगर ये वाली फाइल कुछ भी रिटर्न करेगी तो वो वाला डाटा जो है इस वाले वेरिएबल के अंदर आके स्टोर हो जाएगा और इसी को मैं आगे यहाँ पर शो कर दूंगा। तो देखिए उसके लिए मेरे को क्या करना है, मैंने यहाँ पर जो ऊपर एक डिव लिया हुआ है जिसको भी मैंने डिस्प्ले नन किया था, ये देखिए प्रीव्यू, इसको सबसे पहले मुझे शो करना है। ये तब शो करना है जब सक्सेसफुली डाटा जो है अपलोड हो जाएगा। और यहाँ पे मैं jQuery का मेथड यूज़ कर लूँगा जिसका नाम है शो। उसके बाद मुझे क्या करना है, जोन सी भी मैंने image upload की है वो रिटर्न में वो वाली फाइल मेरे को यहाँ पर इमेज रिटर्न करेगी, तो उसी को मेरे को यहाँ पे शो करना है। तो शो करने के लिए मैंने एक अलग डिव बनाया जिस पे मैंने आईडी लगाया इमेज प्रीव्यू, इसका मैंने नेम कॉपी कर लिया और यहाँ पर आकर इसी लाइन को डुप्लीकेट कर लेता हूँ। और यहाँ पर इसकी एचटीएमएल के अंदर मेरे को वो डाटा पास कर देना है जो हमें यहाँ पे रिटर्न में मिला है। उसके बाद मुझे क्या करना है, देखिए जोन सी भी मैंने यहाँ पर फाइल इनपुट ले रखी है जिस पे मैंने आईडी भी लगाया हुआ अपलोड फाइल, इसको मुझे खाली करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पर इसका आईडी कॉपी कर लिया और नीचे आकर इसी लाइन को डुप्लीकेट कर लेता हूँ। और यहाँ पर ये फॉर्म की वैल्यू है तो यहाँ पर मैं एट्रीब्यूट लूँगा वैल और मेरे को उसको खाली करना है। उसके लिए मैं यहाँ पर इन्वर्टेड कोट्स ले लेता हूँ और उसके अंदर कुछ भी नहीं लिखता, इसका मतलब है ये खाली हो जाए। तो यहाँ पर ये हमारा जो काम है कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, देखिए जो हमने यहाँ पर फाइल इंक्लूड की है जिसके पास मैं यहाँ पर फाइल का डाटा भेज रहा हूँ उसका काम शुरू कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आया और यहाँ पर सबसे पहले मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ और उसका नाम रख देता हूँ फाइल नेम। और इसके अंदर जोन सी भी हमारे को फाइल मिली है इनपुट फाइल, उसकी वैल्यू को यहाँ पे स्टोर कराना है। तो उसके लिए मैं सुपर ग्लोबल वेरिएबल यूज़ कर रहा हूँ डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स। और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर मेरे को नेम क्या लेना है। देखिए जोन सा भी नेम मैंने यहाँ पर यूज़ किया था ये वाला, देखिए यहाँ पर नाम लिखा हुआ फाइल, इसी को मेरे को आगे यूज़ करना है। तो मैं इसका यहाँ से नेम कॉपी करके यहाँ पर डाल देता हूँ और यहाँ पे मुझे उसका नेम उठाना है। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा उसकी वैल्यू नेम। ये देखिए, अगर आपको इस वेरिएबल के बारे में नहीं पता है हम इसको कैसे लिखते हैं डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स, तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है फाइल अपलोड से रिलेटेड, आप ऊपर आई बटन पर जाके देख सकते हैं। अब यहाँ पर मेरे को एक चीज़ और भी करनी है इससे पहले, वो ये है कि मैं ये चेक करना चाहता हूँ कि इसके अंदर कोई यूज़र ने फाइल अपलोड की भी है कि नहीं। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पर if condition लगानी पड़ेगी। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर if condition के अंदर आके मैंने इसे पास कर दिया और यहाँ पे लिख दिया, ये देखिए अगर इसके अंदर कोई भी वैल्यू नहीं है, नॉट इक्वल टू एम्प्टी, अगर इसके अंदर कोई भी वैल्यू नहीं है तब ये अंदर आएगा यहाँ पर, और ये कोड सारा मेरे को इसी के अंदर लिखना है। ये देखिए अब इसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे जोन सी भी यूज़र ने फाइल अपलोड की है इसकी एक्सटेंशन निकालनी है। तो उसके लिए यहाँ पर मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ एक्सटेंशन, और यहाँ पे मैं अपना फंक्शन यूज़ करूँगा php का, जिसका नाम है path info. Path info function कैसे काम करता है, मैंने इस पे ऑलरेडी दो वीडियोस बना रखी हैं, अगर आपने नहीं देखी है तो मैं ऊपर पास कर दूंगा उसका लिंक आई बटन पे। इस फंक्शन का बेसिकली यूज़ जो होता है वो ये होता है कि यूज़र ने जोन सी भी फाइल अपलोड की है, जो जोन सी भी फाइल इसके अंदर पास करी है, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन निकाल के देना। तो हमारी जो फाइल है उसका नेम जो है वो है फाइल नेम। अब इसके अंदर जो हम दूसरा पैरामीटर देंगे वो हमें ये बताना है कि हमें कौन सी इन्फॉर्मेशन चाहिए, क्योंकि ये जो फंक्शन है ये बहुत तरीके की इन्फॉर्मेशन रिटर्न करता है। तो बेसिकली हमारे को तो चाहिए सिर्फ एक्सटेंशन। यहाँ पर मैंने लिख दिया पाथ इन्फो अंडरस्कोर एक्सटेंशन। अब इसका मतलब है सिर्फ हमारे को एक्सटेंशन मिल जाएगी। एक्सटेंशन से क्या मतलब है मेरा, मैं आपको एक बार बता देता हूँ। देखिए जैसे मान लीजिए यूज़र ने image upload करी A B C dot J P G. अब यहाँ पे जो जे पी जी है वो ही इस फाइल की एक्सटेंशन है, तो मुझे यही निकालनी है, क्योंकि मेरे को इससे पहले चेक कराना कि ये image की फाइल है या कोई और फाइल है, कहीं यहाँ पर यूज़र जो है पीडीएफ की फाइल या वर्ड की फाइल, एक्सेल की फाइल ना अपलोड कर दे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले इसकी एक्सटेंशन निकाल ली। अब इसके बाद मैं यहाँ पर एक एरे बना लेता हूँ और उसका नाम मैं रख रहा हूँ जैसे वैलिड एक्सटेंशन, और इसके अंदर मैं कुछ वैल्यूज़ दे देता हूँ, मतलब कि वो वाली एक्सटेंशन जिनको मैं यूज़र से चाहता हूँ कि सिर्फ इसी वाले फॉर्मेट की ही इमेजेस सिर्फ अपलोड हों। ये देखिए मैंने इसके अंदर चार फॉर्मेट पास कर दिए हैं, जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी और जिफ। अब मैं चाहता हूँ कि यूज़र ने जोन सी भी ये फाइल अपलोड की है, इसकी जोन सी भी एक्सटेंशन है, अगर वो सिर्फ इसी एक्सटेंशन के अंदर है तभी image upload हो। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पर एक इफ कंडीशन बनानी पड़ेगी और यहाँ पर php का फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा जिसका नाम है इन एरे। इन एरे के अंदर हम बेसिकली दो पैरामीटर लेते हैं। सबसे पहला जो पैरामीटर होता है वो होती है कि हम यहाँ पर क्या सर्च कर रहे हैं। तो देखिए वो जो है हमारा वेरिएबल एक्सटेंशन के अंदर है और किस में सर्च करना है, मतलब कि कौन से एरे में, उसकी वैल्यू को हम as a second parameter pass करते हैं। यहाँ पर ये देखिए अब जोन सी भी यूज़र ने फाइल अपलोड की है वो वाली एक्सटेंशन हमारे पास यहाँ पे आ जाएगी और हम सर्च करेंगे इस वाले एरे के अंदर। अगर वो इस वाले एरे के अंदर एग्जिस्ट करती है वो वाली वैल्यू, तो हम यहाँ पर इफ कंडीशन के अंदर आ जाएंगे और यहीं पर हमें कोड लिखना है फाइल अपलोड का। तो यहाँ पे सबसे पहला काम क्या है मेरा, जोन से भी यूज़र ने फाइल अपलोड की है उसका एक नया नाम देना। यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल ले लिया न्यू नेम, और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, कोई भी एक रैंडम नेम दे देता हूँ उसको। तो यहाँ पर मैं फंक्शन यूज़ करूँगा php का रैंड, और यहाँ पे मैं कॉन्कैटिनेशन का साइन लगा लेता हूँ और जोन सा भी ये नाम है उसके बाद हम यहाँ पे लगाएंगे डॉट का साइन। और उसके बाद मेरे को यहाँ पर जोन सी भी यूज़र ने फाइल अपलोड की थी उसकी एक्सटेंशन का नेम जो है यहाँ पर मेरे को कॉपी कर देना है। ये देखिए अब यूज़र ने मान लीजिए फाइल अपलोड की थी यहाँ पर A B C dot J P G, मगर यहाँ डॉट नहीं है। अब डॉट यहाँ पर ए बी सी की जगह पे हमारे को यहाँ पर कोई भी एक रैंडम नंबर यहाँ पे पास कर देना है इस तरीके से, और यही नेम करके हमें यहाँ पर स्टोर कराना है। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि कि कहीं सेम नेम की image यूज़र जो अपलोड ना करने की कोशिश करे, क्योंकि सेम नेम की अगर image पहले से वहाँ पड़ी होगी तो वो ओवरराइट हो जाएगी। तो यहाँ पर हमें इसे एक रैंडम नेम दे दिया। अब इसके बाद मेरे को वहाँ पे पाथ बताना है कि कहाँ पर मेरे को ये image स्टोर करवानी है। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पर मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ पाथ, और यहाँ पर मुझे फोल्डर का नेम बताना है, मैंने अभी आपको दिखाया भी था। ये देखिए यहाँ पर इमेजेस नाम का फोल्डर है, तो यहाँ पर मैं लिख लूँगा इमेजेस स्लैश, यहाँ मैंने कॉन्कैटिनेशन का साइन दिया। उसके बाद मैं यहाँ पर जो हमारा न्यू नेम है उसको यहाँ पर डाल देता हूँ। ये देखिए, तो अब क्या होगा, इस वाले फोल्डर के अंदर जो हमने नया नाम रखा है वो वाली इमेज यहाँ पे जाके स्टोर हो जाएगी, मगर वो ऐसे नहीं होगी। उसके लिए हमें यहाँ पर php का फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा, मूव अपलोड फाइल। तो उसको मैं इफ कंडीशन के अंदर डाल लेता हूँ। यहाँ पर बेसिकली मेरे को दो पैरामीटर देने होते हैं। सबसे पहले जो पैरामीटर है वो है यहाँ पर फाइल का टेम्परेरी नेम। तो देखिए जो टेम्परेरी नेम है उसको मेरे को यहाँ पे लिखना पड़ेगा। उसके लिए मैं यहाँ पर इस वाले वेरिएबल को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर आकर जस्ट मेरे को यहाँ पर जो उसकी टाइप है वो पास करनी है। तो टेम्परेरी नेम के लिए जो यहाँ पर की होती है वो होती है टेम्प अंडरस्कोर नेम। ये देखिए, उसके बाद मेरे को यहाँ पे पास करना होता है डेस्टिनेशन कि कहाँ पर मेरे को इमेज को स्टोर करवाना है। तो देखिए जो हमने डेस्टिनेशन बनाई है वो पाथ नाम के वेरिएबल के अंदर है, वो मैंने यहाँ पे पास कर दी। तो जैसे ही ये हमारी फंक्शन जो है ये सक्सेसफुली जो अगर इमेज को अपलोड कर देता है इस वाले पाथ पे, तो उसके बाद मेरे को यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे मैं इको कर देता हूँ। इको में मुझे यहाँ पे क्या करना है, मेरे को यहाँ पर इमेज टैग को प्रिंट करवाना है और इमेज टैग के अंदर मैं वो वाला पाथ दूंगा जो मेरे को यहाँ से मिला है। ये देखिए सर्वर की फाइल का पाथ। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर इमेज टैग लिख लेता हूँ और इसके अंदर आकर यहाँ पर कोट्स बंद करके यहाँ पर यहाँ पर ले लेता हूँ अपना ये पाथ और उसके बाद यहाँ पर इमेज टैग क्लोज कर दिया। अब यहाँ पर मैं दो बार ब्रेक टैग लगा लेता हूँ और इसके बाद मेरे को यहाँ पर डिलीट का बटन भी शो करना है कि अगर यूज़र इस इमेज को डिलीट करना चाहे सर्वर से, तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पर बटन टैग ले लेता हूँ और इसके अंदर लिख देता हूँ डिलीट। अब यहाँ पर मेरे को दो चीज़ें और भी लेनी है। एक तो लेना है यहाँ पर कि कौन सी इमेज को मैं डिलीट करना चाह रहा हूँ, तो इमेज वही है जो यहाँ पर इस पाथ में पड़ी हुई है, तो इसको मेरे को यहाँ पे पास करना पड़ेगा डिलीट बटन के अंदर। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर अपना डाटा एट्रीब्यूट ले लेता हूँ और इसकी वैल्यू दे देता हूँ पाथ, और इसके अंदर मेरे को वैल्यू पास करनी है पाथ की। ये देखिए मैंने यहाँ पर पाथ की वैल्यू पास कर दी हमारे डाटा पाथ नाम के एट्रीब्यूट के अंदर। मैं इसको नेक्स्ट लाइन में कर लेता हूँ और इसके बाद मैं इसमें एक आईडी भी लगा देता हूँ इसकी सीएसएस के लिए। ये देखिए डिलीट अंडरस्कोर बटन। अब इस आईडी को ही हम यूज़ करेंगे क्लिक इवेंट लगा के कि जैसे मैं इस पर क्लिक करूँ तो ये वाला जो पाथ है ये रिमूव हो जाए। तो इसका काम तो हम बाद में करेंगे। अब इसके बाद हमारे को क्या करना है, देखिए जो हमने यहाँ पर ये इफ कंडीशन बनाई थी तो यहाँ पर इसका हम एल्स पार्ट भी बना लेते हैं। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे जाता हूँ, अगर यूज़र ने वहाँ पर कोई भी इमेज अपलोड नहीं की है और सीधा ही अपलोड बटन पे क्लिक कर दिया, तो मैं चाहता हूँ उसको अलर्ट बॉक्स दिख जाए जिसमें मैसेज लिखा हो प्लीज़ सेलेक्ट फाइल। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं इको लिखता हूँ और यहाँ पर अपना जावास्क्रिप्ट का कोड शुरू कर देता हूँ स्क्रिप्ट टैग का।
और इसके अंदर आकर अलर्ट बॉक्स लगा लेता हूँ और मैसेज दे देता हूँ। ये देखिए मैंने इसके अंदर मैसेज दे दिया, प्लीज़ सेलेक्ट फाइल, ये मैसेज शो हो जाएगा। अब जो हमने ये वाली कंडीशन बनाई थी इफ़ की, कि अगर जो उसने यूज़र ने एक्सटेंशन लोड की है, फाइल अपलोड की, उसकी एक्सटेंशन अगर इस वाले एरे के अंदर मैच कर जाती है तो, तो फाइल अपलोड हो जाएगी। अगर नहीं होती, उसने कोई और एक्सटेंशन की फाइल यहाँ पे अपलोड कर दी है, तो हमें उसे यहाँ पर मैसेज भी देना पड़ेगा इनवैलिड फाइल फॉर्मेट का। तो इसके अंदर भी मैं ऐसे ही अलर्ट बॉक्स दिखाना चाहता हूँ, इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर जस्ट मैसेज चेंज कर देता हूँ, इनवैलिड फाइल फॉर्मेट। ये देखिए, तो ये हमारा जो अपलोड फाइल का काम है सारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। मैं एक बार आपको बता देता हूँ मैंने क्या क्या किया। सबसे पहले जब यूज़र फाइल अपलोड करेगा और बटन पे क्लिक करेगा तो हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि यूज़र ने जो फाइल अपलोड की है उसके अंदर कोई नेम एग्जिस्ट कर भी रहा है कि नहीं। अगर नहीं कर रहा होगा तो उसे मैसेज आ जाएगा प्लीज़ सेलेक्ट फाइल। और अगर उसने फाइल अपलोड की तो हम सबसे पहले फाइल का नेम उठा रहे हैं यहाँ पर फाइल नेम नाम के वेरिएबल के अंदर। फिर हमने उसकी एक्सटेंशन निकाली यहाँ पर पाथ इन्फो फंक्शन को यूज़ करके। फिर हमने यही वाली एक्सटेंशन इस वाले के एरे के अंदर मैच करी है यहाँ पर इन एरे को यूज़ करके। अगर जो फाइल का एक्सटेंशन है वो मैच कर गई है और फाइल भी यहाँ पर मैच कर रही है तो उसके बाद हमने यहाँ पर एक उसको एक रैंडम नेम दिया है और एक नया नाम दिया उसको। उसके बाद हमने यहाँ पर पाथ बता दी कि कहाँ पर फाइल अपलोड करनी है और यहाँ पे फंक्शन यूज़ किया है मूव अपलोड फाइल। इस फंक्शन की हेल्प से ही हम फाइल को अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक टेम्परेरी नेम देना होता है, हमने टेम्परेरी नेम दिया और फाइल का पाथ दिया है। अगर ये फाइल अपलोड हो जाती है तो यहाँ पर हमने इमेज टैग तैयार किया और यहाँ पर वो वाली फाइल यहाँ पे शो कर दिया है जो सी भी अपलोड की है यूजर ने, और साथ के साथ यहाँ पर डिलीट का बटन भी शो कर दिया और जिस पे आईडी लगाया हमने डिलीट बटन, इसी के क्लिक इवेंट पे ही हम इस इमेज को रिमूव कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको इतना ही कोड चेक करा देता हूँ ब्राउजर के अंदर। मैं यहाँ पे आया और मैंने फाइल को रिफ्रेश किया। अब मैं यहाँ पर कोई एक फ़ाइल अपलोड कर देता हूँ। मैं यहाँ गया पिक्चर्स में और यहाँ पे जाकर देखिए मैंने यहाँ पर एक इमेज अपलोड की है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जेपीजी फॉर्मेट है और यहाँ पे मैं अपलोड पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे एक एरर मैसेज आ रहा है अनएक्सपेक्टेड करली ब्रेसेस, कहीं पर एक्स्ट्रा करली ब्रेसेस है या अनएक्सपेक्टेड यहाँ पर सेमी कॉलन आ रहा है कहीं पर लाइन नंबर 17 पे। हम एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए लाइन नंबर 17 पे करली ब्रेसेस हैं, तो इससे पहले ये वाली लाइन थी और यहाँ पर यहाँ पर देखिए मैंने सेमी कॉलन नहीं लगाए हैं, तो यहाँ मैंने सेमी कॉलन लगा लिया, फाइल को सेव किया। मैं एक बार दोबारा से कोई फाइल अपलोड करता हूँ। ये देखिए मेरी फाइल जो है अपलोड हो चुकी है और यहाँ पर नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर वो इमेज भी शो हो रही है और नीचे डिलीट का बटन भी आ चुका है। अब ये बटन तो वर्क नहीं करेगा, इसकी कोडिंग हमें करनी पड़ेगी, मगर आप देख रहे हैं यहाँ पर इमेज भी अपलोड हो रही है। अब सबसे पहले मेरे को क्या करना है, यहाँ पर ये इमेज जो हमारी इस डिव से बाहर जा रही है इसको भी रिस्पॉन्सिव करना है और इस डिलीट की बटन की कोडिंग करनी है। तो यहाँ मैं जाता हूँ अपनी सीएसएस की फाइल ओपन करता हूँ एक बार।
और यहाँ पर जाकर एक सिलेक्टर बना लिया कि प्रीव्यू के अंदर जौन सी भी इमेज आ रही है उसकी विड्थ जो है वो हंड्रेड परसेंट हो जाए और उसकी हाइट ऑटो हो जाए। इस तरह ये इमेज रिस्पॉन्सिव हो जाएगी और इसको तो हम बंद कर देते हैं। अब इसके बाद आकर हम यहाँ पे क्या करते हैं, देखिए जोन सा भी हमारा डिलीट का बटन आ रहा है उसकी कोडिंग मेरे को शुरू करनी है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं एक कमेंट लगा देता हूँ डिलीट इमेज। अब सबसे पहले मेरे को इसी का सिलेक्टर बनाना है डिलीट बटन का। तो देखिए मैंने जो डिलीट बटन के लिए आईडी लगाया उसका नाम है डिलीट बीटीएन। तो सबसे पहले मैं इसी का सिलेक्टर बना रहा हूँ यहाँ पर। यहाँ मैंने क्लिक इवेंट लगा लिया और इसके बाद मेरे को यहाँ पर आईडी पास करना है डिलीट बटन का। और यहाँ पर मैं अपना एक फंक्शन बना लेता हूँ कि जब भी यूज़र इस वाले बटन पे क्लिक करे तो यहाँ पर जो हमारा ये फंक्शन है कॉल हो जाएगा। अब यहाँ पर आकर सबसे पहले मैंने यूज़र से एक क्वेश्चन पूछना है, क्या वो रियली में इमेज को डिलीट करना चाहता है। तो उसके लिए यहाँ पर मैं इफ कंडीशन के अंदर कंफर्म बॉक्स यूज़ करूँगा और यहाँ पर मैसेज देता हूँ are you sure you want to delete this record. ये देखिए अगर वो ओके पे क्लिक कर देगा मतलब कि येस पे, तो यहाँ पर इफ कंडीशन के अंदर आ जाएगा और यहीं पर हमें कोड करना है उसका जो सी इमेज को हमने डिलीट करना है। तो हमें यहाँ पर सबसे पहले वो इमेज का पाथ चाहिए जो हमने यहाँ पर डाटा एट्रीब्यूट के अंदर पास किया था। ये देखिए, तो इसकी वैल्यू को उठाने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ, उसका नाम रख देता हूँ पाथ और यहाँ पे सिलेक्टर बना लेता हूँ अपने डिलीट बटन का और यहाँ पे अपना मेथड यूज़ करूँगा जावास्क्रिप्ट का जिसका नाम है डाटा। डाटा मेथड हम इसलिए यूज़ करते हैं डाटा की वैल्यू उठाने के लिए। तो देखिए हमने जो डाटा के अंदर वैल्यू साथ में लगाई है उसका नाम है पाथ। तो मेरे को पाथ की वैल्यू उठानी है, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ पाथ। अब ये वैल्यू तो हमारे को मिल गई है, इसी को मेरे को रिमूव करना है। तो देखिए उसके लिए भी मैं यहाँ पर ajax की कॉल लगाने वाला हूँ और यहाँ पर मैं सबसे पहला जो एट्रीब्यूट ले रहा हूँ वो है यूआरएल और इसके अंदर मैं पास कर दूंगा डिलीट डॉट php जो हमारी फाइल का नाम है। इसके बाद मेरे को लेनी है यहाँ पर टाइप, तो टाइप के अंदर मैं पास कर दूंगा पोस्ट। इसके बाद मेरे को यहाँ से जोन सा भी डाटा पास करना है इस वाली फाइल में, उसका नाम है पाथ। तो देखिए उसके लिए मैं डाटा नाम का एट्रीब्यूट ले रहा हूँ और यहाँ पे पास कर रहा हूँ अपने वेरिएबल का नाम जिसका नाम है पाथ। तो पाथ मैं यहाँ पे सीधा नहीं पास करूँगा, एक्चुअल में मेरे को यहाँ पर ऑब्जेक्ट फॉर्म में डाटा भेजना है। तो यहाँ पर पहले मैं की ले लेता हूँ, की का नाम भी रख देता हूँ पाथ और उसके अंदर जो उनसा भी हमारे पास वेरिएबल है उसका नाम भी पाथ ही है। ये देखिए अब यहाँ पर इसके लास्ट में मैं अपना एट्रीब्यूट यूज़ करूँगा जिसका नाम है सक्सेस। ये फंक्शन तब चलेगा यहाँ पर जब हमारी जो फाइल है वो सक्सेसफुली डाटा को रिमूव कर देती है।
यहाँ मैंने एक वेरिएबल ले ली है डाटा नाम से, और यहाँ मैं इफ़ की कंडीशन लगा लेता हूँ। अगर डाटा में कुछ भी आया तो उसके लिए मेरे को कंडीशन बनानी है यहाँ पे, मतलब कि यहाँ पर अगर डाटा की वैल्यू नल नहीं है तो ये इस इफ़ कंडीशन के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पर मुझे करना क्या है, देखिए जोन सा भी हमारे को यहाँ पर ये हमने दो वैल्यू यूज़ की थी, प्रीव्यू को शो किया था और यहाँ पर इमेज शो करी थी, इन्हीं दोनों की वैल्यूज़ को मेरे को यहाँ पे हटाना है। यहाँ पर जो हमने प्रीव्यू को शो किया था इस समय मैं उसको हाइड कर दूंगा, ये देखिए। उसके बाद जोन सा भी हमने इमेज प्रीव्यू के अंदर यहाँ पर डाटा शो किया था इसको भी मेरे को नल करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर दो बार सिंगल कोट ले लेता हूँ, ये देखिए। तो ये हमारा काम तो कंप्लीट हो गया। अब हमारे को काम शुरू करना है अपना डिलीट बटन का। अब यहाँ पर सबसे पहले मेरे को एक कंडीशन बनानी है और ये चेक करना है कि यूज़र ने जोन सी भी उधर से वैल्यू भेजी है पाथ, उसके अंदर कोई वैल्यू है भी है कि नहीं। ये देखिए मैंने यहाँ पर कंडीशन बना ली, अगर इस वाले वेरिएबल के अंदर वैल्यू एम्प्टी नहीं है, मैंने यहाँ पे लगाया not empty, अगर इसकी वैल्यू जो है एम्प्टी नहीं है तो ये इस कंडीशन के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पर मैं अपना फंक्शन यूज़ करने वाला हूँ जिसका नाम है अनलिंक, तो उसको मैं इफ कंडीशन के अंदर लगा लूँगा। अनलिंक फंक्शन का बेसिकली काम क्या होता है, इसका काम होता है कि ये सर्वर पे कोई भी फाइल कहीं पर भी हमने यहाँ पर जो इसका पाथ देंगे ये उसको रिमूव कर देता है। मैंने ऑलरेडी इस पे वीडियो बना रखी है php course के अंदर, तो यहाँ पर मैं इसी को यूज़ कर रहा हूँ। और इसके अंदर यहाँ पे मैं पास कर दूंगा अपना ये वाला वेरिएबल जिसके अंदर हमारे पास पाथ आया है विद फाइल का नेम। तो ये फंक्शन क्या करेगा बेसिकली, ये इस वाली इमेज को रिमूव कर देगा इफ कंडीशन के अंदर। अगर ये रिमूव हो जाती है तो यहाँ पर हम इको कर देंगे इमेज डिलीटेड। ये देखिए तो यहाँ पर ये जो इमेज है वो रिमूव हो चुकी है। तो जैसे ही हमारा ये डाटा रिमूव होगा अब यहाँ पर ये हमारे को ये मैसेज भी शो होने लगेगा। तो यहाँ पर मैंने इस फाइल को सेव किया और यहाँ पर भी हमारा ये कोड कंप्लीट हो चुका है रिमूव का। सबसे पहले ये हमारे से क्वेश्चन करेगा कि आपको रिमूव करनी है इमेज की नहीं। अगर यूज़र ओके पे क्लिक कर देगा तो हम सबसे पहले पाथ उठाएंगे जो हमने डिलीट बटन के अंदर पास किया है और उसको हम ajax की कॉल लगा के यहाँ से पास कर देंगे। तो यहाँ मैंने फाइल को सेव किया। एक बार मैं आपको ब्राउज़र के अंदर चेक करा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर आया और मैंने फाइल को रिफ़्रेश किया। अब मैं यहाँ से एक फ़ाइल अपलोड करता हूँ और यहाँ पर इस पर क्लिक किया। अब मैं यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मेरी इमेज जो है अपलोड हो चुकी है और यहाँ पे डिलीट का बटन भी आ रहा है। मैं एक बार पहले आपको फोल्डर में चेक करा देता हूँ ये इमेज सक्सेसफुली अपलोड हुई भी है कि नहीं। यहाँ देखिए ये हमारा फोल्डर है मेन और इसके अंदर ये इमेजेस का फोल्डर है। अब यहाँ पर मैंने इसको ओपन किया और ये देखिए यहाँ पर हमारी इमेज अपलोड हुई हुई है, आप देख रहे हैं। अब इसी को मेरे को रिमूव करना है। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और मैंने यहाँ पर डिलीट बटन पे क्लिक किया। तो ये मेरे से पूछ रहा है आर you sure, मैंने ओके पे क्लिक कर दिया और ये देखिए यहाँ से तो हट गए और इस फोल्डर से भी रिमूव हो चुकी है इमेज। मैं एक बार आपको और करके दिखाता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर गया और मैंने यहाँ पर चूज़ फाइल पे किया क्लिक।
और मेरे पास यहाँ पे इमेज आ चुकी है, मैंने इसे अपलोड किया और ये देखिए यहाँ पर हमारे पास image upload हो चुकी है। मैं एक बार आपको चेक करा देता हूँ। ये देखिए इसको एक रैंडम नेम भी मिल रहा है और मैं यहाँ पर आया और मैं डिलीट पे क्लिक करता हूँ, ओके पे क्लिक करता हूँ और ये देखिए यहाँ से हट चुकी है और यहाँ से भी रिमूव हो चुकी है इमेज। तो आपने देखा कि हम कैसे ajax की हेल्प से भी इमेज को रिमूव कर सकते हैं। और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इस वीडियो की वो है कि हमने इमेज को अपलोड कैसे करना है। तो उसके लिए हमने यहाँ पर जो इस वीडियो में नई चीज़ सीखी है वो है यहाँ पर ये form data. Form data basically करता क्या है, फॉर्म के अंदर जितनी भी वैल्यूज़ होंगी उन सबको पिक कर लेता है, चाहे यहाँ पर बेशक हमने यहाँ पर फाइल को अपलोड भी किया हो। तो उसी को हमने यहाँ से भेजा है और हमने यहाँ पर क्या किया है, हमने यहाँ पर जो वैल्यू भेज रहे हैं यहाँ से डाटा पे वो कोई ऑब्जेक्ट की वैल्यू नहीं है और ना ही हम स्ट्रिंग फॉर्म में वैल्यू भेज रहे हैं। तो उसी के लिए हमने यहाँ पे अपना एट्रीब्यूट यूज़ किया है जिसका नाम है प्रोसेस डाटा और यहाँ पे वैल्यू पास की है फॉल्स। फॉल्स का ही मतलब ही होता है कि यहाँ पर हम कुछ हट के वैल्यू भेज रहे हैं, वो वैल्यू जो है ना कि ऑब्जेक्ट की फॉर्म में है ना ही स्ट्रिंग की फॉर्म में है। और इसी के साथ हमने एक और एट्रीब्यूट यूज़ किया जिसका नाम है कंटेंट टाइप और यहाँ पे भी वैल्यू पास की है फॉल्स। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि हम यहाँ पर कोई मल्टी पार्ट फॉर्म डाटा तो नहीं भेज रहे, मतलब कि कोई फाइल तो नहीं अपलोड कर रहे। बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू होती है ट्रू, मगर अगर हमने यहाँ पर फॉल्स पास कर दिए तो इसका मतलब है कि हम यहाँ पर इमेज वगैरह अपलोड भी कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हमने जो सीखा वो है सिंगल इमेज को अपलोड करना। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम मल्टीपल इमेजेस को अपलोड कर सकते हैं। इस वीडियो का जो भी कोड है आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से जाके आप इसे इजीली डाउनलोड कर सकते हैं।
होप सो आपको ये हमारा वीडियो tutorial अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.